So alright guys, welcome back everyone and finally हम आ चुके हैं आपका CLASS 8TH का इंग्लिश का सेट बी के सॉल्यूशंस लेकर। पेपर कंडक्ट हुआ था आपका 2023 में, रिसेंटली ही कंडक्ट हुआ है ये वाला पेपर आपका। एंड यहाँ पे हम इसके जो है डिटेल्ड क्वेश्चन वाइज जो है सॉल्यूशंस यहाँ पे आपके डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप जल्दी में हैं एंड आपके पास टाइम कम है तो आप जो है इसकी PDF जो है नीचे दी गई डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन के अंदर जाकर देख सकते हैं, वहाँ से आप डायरेक्टली PDF डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा जो है अगर आप हमारे टेलीग्राम के ग्रुप में हैं या चैनल पे हैं, वहाँ पे PDF हमने ऑलरेडी प्रोवाइड कर दी है, आप इजीली इसको जाकर चेकआउट वहाँ से कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके अलावा जो बच्चे प्रैक्टिस करना चाहते हैं, जो सीखना चाहते हैं, तो वो हमारे साथ इस वक्त कंटिन्यू कर सकते हैं एंड हम इस पेपर को जो है यहाँ पे, अ, जो है क्वेश्चन वाइज डिस्कस करने वाले हैं। तो अपनी तरफ से मैं कोशिश करूँगा कि बहुत फास्ट जो है पेपर को जो है डिस्कस किया जाए एंड I am sure जो है जब हम चीज़ों को फास्ट फास्ट करते हैं कुछ चीज़ें छूटेंगी, but I am sorry for that, ठीक है ना, क्योंकि आप बच्चों को जनरली जो है इतना टाइम होता नहीं चीज़ों को देखने के लिए। एनीवे हम जो है अपनी कोशिश, अपनी तरफ से कोशिश करेंगे कि चीज़ों को हम फास्ट करें। मैक्सिमम मार्क्स होता है आपका 40 एंड इसमें जो है आपको टाइम दिए जाते हैं 2.5 घंटे के। सेट है आपका ये वाला बी 2023 के अंदर टी टू का पेपर है आपका CLASS 8 का। पेपर कंडक्ट हुआ था कश्मीर डिवीजन के अंदर, पेपर नए पैटर्न पे है। पेपर हमारे साथ शेयर किया है ईशान ने and we are thankful to him. चलिए सेक्शन आपके होते हैं 3। तो पहला सेक्शन जो होता है आपका कंप्रीहेंशन का होता है, दूसरा ग्रामर स्किल्स का एंड थर्ड आपका जो सेक्शन होता है वो होता है लिटरेचर का। बात करेंगे हम पहले सेक्शन की। पहला क्वेश्चन है आपका, uh, read the following prose passage and answer the questions given at the end, ठीक है ना। uh, इस पैसेज को पढ़िए एंड then उसके बाद दिए गए जो क्वेश्चंस हैं उनके आंसर आप बताइए। The next day was dark and cloudy. उसके बाद का जो दिन था, वाज कह रहा है तो उसके बाद का दिन था, कोई पुरानी बात कर रहा है, ठीक है, राइट है। The next day was dark and cloudy, जो नेक्स्ट डे था वो, आ, काला था एंड क्लाउडी था। जब आप देखेंगे दिन में जब घने बादल, काले बादल छा जाते हैं तो दिन में अंधेरा हो जाता है, इसलिए जो दिन था वो अंधेरे, वो काला था। There had been thunder and lightning all, all night, all night long with terrible storms of wind, ठीक है ना। जहाँ पे जो है, आ, थंडर जो है बिजली कड़क रह, आ, कड़क रही थी, आ, ठीक है ना। लाइटनिंग होता है जो लाइट निकलती है, आ, क्लाउड की फ्रिक्शंस की वजह से। पूरी रात जो है, आ, वहाँ पे जो है काफ़ी टेरिबल स्टॉर्म्स जो थे विंड के देखने को मिले, ठीक है ना। ऐसा लग रहा था कि पूरी अर्थ जो है, आ, वो जो है शेकन, हल, हिल रही है एंड ट्रिम्बल हो रही है, ठीक है ना, मतलब, आ, आ, हिल रही है, ठीक है। Kesar was begged by his wife Calpurnia. आ, केसर जो है उसको अपनी जो बीवी है उसकी वो मिन्नतें करती है जिसका नाम है कलपुर्निया। कलपुर्निया केसर की बीवी है। कलपुर्निया केसर की मन्नतें करती है। क्या कहती है उसको? Not to go to the capital that morning. तो उस जो सुबह है, जो अपकमिंग जो मॉर्निंग थी, उसके लिए वो बिग कर रही थी अपनी वाइफ अपने हस्बैंड को कि वो कैपिटल में ना जाए। कैपिटल मतलब ये वो जगह थी, टाउन हॉल था सिटी का, जहाँ पे केसर को जाकर एक स्पीच डिलीवर करनी थी। आ, क्यों इसको अपनी वाइफ बोल रही थी कि इसको वहाँ पे नहीं जाना चाहिए, ठीक है ना। आ, तो यहाँ पे आगे राइटर लिख रहा है, she had she had had a most frightening dream. जो कलपुर्निया थी, जो केसर की वाइफ थी, उसने एक बहुत ही डरावना, फ्राइटनिंग का होता है खतरनाक जो है डरा डरा देने वाला उसने जो है ख्वाब देखा था। इन विच केसर स्टेचू, जिसके अंदर ख्वाब के अंदर उसने वो देखती है कि जो केसर का स्टेचू है which stood in the market place had poured forth poured forth blood, ठीक है ना, जो केसर का स्टेचू है जो मार्केट प्लेस के अंदर लगा रखा है, ठीक है ना, आ, उसका जो है उसके सामने जो है ब्लड आ रहा है, उस पर ब्लड है। एंड जो and the Roman people came smiling to wash their hands in it, और जो रोमन पीपल हैं वो आ रहे हैं हँसते हँसते मुस्कुराते हुए, एंड वो जो अपने हाथ जो हैं इस खून से वो धो रहे हैं। She told him, जो है अब जो ये जो है ये तो बैकग्राउंड हमें राइटर बता रहा है। उसके बाद जो है ये वाली जो कोटेशंस के अंदर शुरू होते हैं सेंटेंसेस, ये वाली जो बातें हैं ये की हैं किसने, कलपुर्निया ने अपने हस्बैंड से। Someone saw a lion in the market place, किसी ने जो है एक लायन को देखा है मार्केट प्लेस के अंदर। And graves opened and gave up their dead, और जो कब्रें हैं, जो ग्रेव्स हैं वो ओपन हो चुकी हैं एंड उन्होंने जो मुर्दे हैं वो बाहर उठा के फेंक दिए हैं। There was the noise of battle in the air, जहाँ पे जो है चारों तरफ जो शोर जो है हवा के अंदर वो जंग का देखने को मिला है, मिल रहा है। And the cries of men and horse in the pain, और जो चीखें हैं किसकी, इंसानों की, एंड जो हार्सेस हैं दर्द की वजह से उनकी जो चीखें हैं वो देखने को और सुनने को मिल रही हैं, सॉरी देखने का हो गया। ओह Kesar, these things are beyond all understanding. Kesar तू समझ के ये वाली जो चीज़ें हैं ये uh, समझ से बाहर हैं, ये वाली जो चीज़ें हो रही हैं समझ के बाहर हैं। And I do fear them, और इनकी वजह से मुझे डर है। I am sure they are they are warnings, और मुझे यकीन है कि ये जो है वार्निंग्स हैं, साइंस हैं, something terrible is going to happen to you. ये इस चीज़ के साइन हैं कि कुछ तुम्हारे साथ जो है खतरनाक अनहोनी तुम्हारे साथ होने वाली है। वाइफ कह रही है अपने हस्बैंड को, उसको रोक रही है कि वो कैपिटल में ना जाए स्पीच डिलीवर करने के लिए। क्वेश्चंस के नीचे पांच दिए हुए, हमें इसको करना है answer. Why did Calpurnia persuade Caesar to stay at home? Calpurnia जो केसर की वाइफ है वो क्यों परसुएड करती है अपने हस्बैंड को, फोर्स करती है कि वो घर के अंदर ही रहे, ठीक है ना। कलपुर्निया क्यों अपने हस्बैंड को फोर्स करती है, अगर हम ऊपर जाएं एंड देखेंगे कलपुर्निया जहाँ पे है, अगर हमें समझ नहीं आ रहा आगे पीछे भी देखेंगे तो फ्राइटनिंग ड्रीम जो है आ, हमारा इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट मिलता है। आ, तो क्योंकि इसकी वाइफ ने एक ख्वाब देख रखा है, because Calpurnia had a frightening dream, Calpurnia ने जो है एक जो है डरावना ख्वाब देखा है जिसकी वजह से जो है उसको डर है कि उसके पति के साथ कुछ अनहोनी हो जाएगी। दैट्स वाई वो उसको परसुएड कर रही है कि वो ना जाए, वो घर में ही बैठे। नेक्स्ट है हमारा which of the following is the part of Calpurnia's dream. Calpurnia's की ड्रीम का कौन सा पार्ट है? वेदर, नाइट, अर्थ, डेड, ठीक है ना। वेदर, नाइट, अर्थ, डेड जो है, वेदर की बात करें, नाइट जो है अर्थ है, ये तो राइटर एक्सप्लेन कर रहा है पैराग्राफ के शुरू में। कलपुर्निया की जो ड्रीम का पार्ट है वो है डेड, ठीक है ना। आ, तो कलपुर्निया की जो है आ, ये वाला है, ये है डेड, ठीक है ना। तो कलपुर्निया जहाँ पे आपने जो है हस्बैंड से बात कर रही है एंड जहाँ पे है डेड, तो ये पार्ट जो है इसकी ख्वाब का पार्ट जो है डेथ है, ठीक है, डेड है। Then आते हैं हम नीचे, she had a most frightening dream, जो इसको है एक, इसकी वाइफ कलपुर्निया को एक बहुत ही डरावना ख्वाब आता है। तो हमें आगे क्या है रहा है, in which case statue this this this, choose the opposite of the underlined word. Underlined जो वर्ड है उसका अपोजिट हमें बताना है, इसको हमें गौर से देखना होता है इस वर्ड को। अंडरलाइंड कौन सा है, ड्रीम, इसका अपोजिट हमें देखना है। तो ड्रीम कौन सा होता है, ख्वाब। ख्वाब का अपोजिट क्या होता है, हकीकत। तो हकीकत हम इंग्लिश में कोट करते हैं रियलिटी से, ठीक है ना। तो रियलिटी जो है आपका इसका आंसर रहेगा that shall be B. चलिए आते हैं नीचे, दिन है आपका फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट के अंदर हम आते हैं नीचे, स्क्रॉल करते हैं इसको up bit and here we are. Pick the odd one out, हमें जो ऑड वन है उसको जो है पिक करना है। Lightning, thunder, cloud and night. हमने किसको पिक आउट किया है, क्लाउड को, ठीक है ना। आप तो बोलेंगे सर ये वाला जो है lightning, thunder and cloud, scientifically देखें जब क्लाउड होते हैं फ्रिक्शन होती है, इसी की वजह से जो है फिर लाइटनिंग भी होती है एंड थंडर भी होता है। Then आपने जो है ये तीनों एक होने चाहिए एंड नाइट जो है बाहर होनी चाहिए। अपने आप में ये वाला कन्फ्यूजिंग है, इसका रीज़न मैं बताता हूँ कि मैंने क्यों क्लाउड रखा है, ठीक है ना। चलिए हम ऊपर आते हैं एंड then paragraph के फर्स्ट में चलते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसने क्या कहा, the next day, the next day was dark and cloudy. जो नेक्स्ट डे था वो डार्क था एंड क्लाउडी था। यहाँ पे डे की बात कर रहा है, जो डे था ये क्लाउडी था, ठीक है ना। एंड then यहाँ पे थंडर लाइटनिंग, जो थंडर है लाइटनिंग है ऑल नाइट, जो रात को जो थी थंडर लाइटनिंग जो थी, इसके हिसाब से जो है रात में ये तीनों जो तीनों का इसने जिक्र किया है, ठीक है ना। इसलिए मैंने जो है इसके साथ जो है थंडर लाइटनिंग एंड नाइट को एक जगह पे रखा है। क्लाउड इसने डे, डे से कोरिलेट किया है तो मैंने वहाँ से डे से कर दिया। हालांकि अगर साइंटिफिकली देखें तो वो जो है वो तीनों जो है मिलते हैं, ठीक है ना। बट एनीवे जिन बच्चों ने जो है आ, इन दो में से कोई भी लिखा होगा, I might sure के जो है क्लाउड लिखा हो या नाइट लिखा हो, ठीक है ना, जो है इसमें दोनों में जो है आपको मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। एनीवे आते हैं use the word statue in your own sentence. आपको वर्ड जो स्टेच्यू है अपने सेंटेंस के अंदर यूज करना है। The Statue of Liberty is an iconic symbol of freedom located in New York City. तो जो स्टेच्यू है लिबर्टी का वो एक आइकॉनिक सिंबल है किसका, आज़ादी का, जो कहाँ पे जो है लिखा कहाँ पे है, न्यूयॉर्क सिटी के अंदर। इसके अलावा कोई और सेंटेंस आप बनाना चाहें, ऐसा statue today in the market, ये वाला भी जो है आप लिख सकते हैं। इसके अलावा कुछ और भी लिख सकते हैं जैसा आपको जो है बेटर लगे। चलिए आते हैं नेक्स्ट, आपका जो है पहला वाला पैराग्राफ हो गया, ठीक है, जूलियस कैसर से था। एंड दूसरा आपका पैराग्राफ है ये अनसीन है, ठीक है ना, इसको आपने पढ़ा नहीं है, पहले अपनी बुक के आपकी बुक से नहीं है। Read the following passage and answer the questions given at the end. इसको पैराग्राफ को पढ़ना है एंड इसके बाद जो दिए गए आंसर्स हैं हमें उनको जो है आंसर क्वेश्चंस हैं उनको आंसर करना है, ठीक है, ओके।
तो here we are Almas Joed was ten years old Almas Joed जो है, अलमास जोएद जो है ये दस साल ओल्ड है, ठीक है ना? दस साल का बच्ची है कि बच्चा है, अभी हमें नहीं पता पता चल रहा। Almas Joed was ten years old Almas Joed जो है दस साल का बच्चा है। शी अच्छा एक्चुअल में बच्ची है, ठीक है ना? अलमास जोएद जो है दस साल की बच्ची है। She was a student of Carmel Carmel Convent in Port Blair ठीक है ना? ये जो बच्ची है, ये स्टूडेंट है किसकी? कार्मल कॉन्वेंट की पोर्ट ब्लेयर के अंदर। पोर्ट ब्लेयर के अंदर जो कार्मल कॉन्वेंट स्कूल है, उसके अंदर ये वाली जो है एडमिट है, वहाँ पे पढ़ रही है। फिर her father had a petrol pump, जहाँ पे इसके बाप का जो है एक पेट्रोल पंप है, कहाँ पे? पोर्ट ब्लेयर के अंदर। पोर्ट ब्लेयर कहाँ पे है? अगर हम देखें, जहाँ पे इस तरह से हमारा जो है इंडिया का आपको नीचे से नक्शा देखने को मिलेगा पेनिनसुलर इंडिया, जहाँ पे श्रीलंका है, होता है। एंड यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स, ठीक है ना? तो पोर्ट ब्लेयर जो है हमारा इस रीजन में पड़ता है, ठीक है? जहाँ पे आप देखेंगे इस साइड में लक्षद्वीप होता है, तो यहाँ पे इन एरियाज की बात कर रहा है, ठीक है ना? Andaman and Andaman and Nicobar areas की बात यहाँ पे राइटर कर रहा है। Her mother's Rahila's home was in Nancowries Island. जो इसकी माँ का जो घर था, ठीक है ना, जो माँ के पेरेंट्स जो रहते हैं वो कहाँ पे रहते हैं, मतलब नानिहाल, जो लड़की का नानिहाल है ये कहाँ पे है? नैनकावरीज आइलैंड। नैनकावरीज आइलैंड भी इसी निकोबार आइलैंड का जो है पार्ट है, ठीक है। The family had gone there to celebrate Christmas. जो फैमिली है वहाँ पे गई है क्या करने? सेलिब्रेट क्रिसमस जो है सेलिब्रेट करने गई है। कहाँ पे? नानिहाल में। नानिहाल कहाँ पे? नैनकावरी आइलैंड्स के अंदर जो है ये पूरी जो फैमिली है, अलमास की फैमिली जो गई है वहाँ पे क्या सेलिब्रेट करने? Christmas. When the tremors came early in the morning, जब जो ट्रेमर्स हैं, ट्रेमर्स किसकी वजह से आता है? जब सेस्मिक एक्टिविटीज़ होती है, जब जलजला होता है, तो जब सुबह में जो है जलजला हुआ, जब ट्रेमर्स आए, ठीक है ना, द फैमिली वाज स्लीपिंग, तब जो फैमिली थी वो सो रही थी। Almas father saw the sea water recede, Almas का जो अलमास का जो बाप था उसने देखा कि जो सी का वाटर है वो रिसीड कर रहा है। रिसीड का मतलब होता है पीछे हट रहा है, ठीक है ना। जब सुनामी आती है तब क्या होता है? फॉर एग्जांपल कोई बीच होता है, जनरली बीच इस तरह से होता है, ठीक है ना। जब जो आप देखेंगे जब सुनामी आती है तो पानी पहले ऐसे पीछे पीछे जाता है, ठीक है ना। तो मतलब इतना पानी पहले जहाँ पे था अब जो है पानी जहाँ पे होगा, इतना बीच जो है खाली हो गया, ठीक है। बट जब जब पीछे जाता है ऊपर बिल्ड होता रहता है, फिर जो है आगे आता है पानी, ठीक है ना। जब पीछे जाता है तो बीच बड़ा होता है, आगे आता है तो बीच छोटा होता है, ठीक है ना। अब पानी जो है इसने देखा रिसीड कर रहा है, मतलब कि पानी पीछे जा रहा है, पीछे जा रहा है, इस ये इंडिकेशन है कि अब जो है पानी अब आगे भी आएगा, सुनामी आने वाली है, ठीक है ना। वाज स्लीपिंग, अलमास फादर ने, अलमास का जो फादर है उसने नोटिस किया कि जो पानी है वो रिसीड कर रहा है। He understood that the water would come, उसने जो है अंडरस्टैंड किया, उसने इस बात को समझा कि पानी जो है अब आएगा। Rushing back with great force, अब जो पानी है बहुत ज़ोर से आगे आने वाला है, ठीक है ना। अब तो पहले रिसीड कर रहा था एंड देन उसके बाद जो है वापस आएगा पानी।
He woke everyone up and try to rush them to a safer place. उसने सबको जो है जगाया एंड सब भागे किस तरफ, ताकि एक सेफर जगह पे पहुँच पाए। एज दे रेन, जैसे ही वो दौड़े, her grandfather was hit on the head by something and he fell down. उसका जो ग्रैंडफादर था, ठीक है ना, किसका ग्रैंडफादर, इस अलमास का जो ग्रैंडफादर था, ठीक है ना, इसके बाप का जो बाप था, आ, उसको जो है आ, सर में एक चोट लगती है जिसकी वजह से वो गिर जाता है and he fell down. Her father rushed to help him. इसका बाप जाता है, मतलब का अलमास का बाप जाता है इसके दादा की हेल्प करने, मतलब इसका बाप अपने बाप की हेल्प करने के लिए जाता है, ठीक है। ओके, टंग ट्विस्टर तो नहीं हो रहा, I am sure. Her father rush to help him, ठीक है। Then came the first giant wave that swept both of them away. तब उसके बाद जो है एक बहुत बड़ी खतरनाक जो वेव है वो आती है और ये दोनों जो है बाप बेटा अब बह जाते हैं, ठीक है ना, एक बड़ी जो वेव थी उसके अंदर चले जाते हैं। Almas mother and aunts stood clinging to the leaves of a coconut tree. जो अलमास की जो माँ थी और इसकी जो चची थी, ठीक है ना, वो एक पेड़ जो है उसके साथ जो है चिपक जाते हैं। कोकोनट का जो पेड़ था उसके, उसके, उसके ऊपर चढ़ के उसके साथ चिपके रहते हैं। Calling out to her, calling out to her, और इसको आवाज़ देते हैं, ठीक है ना, बच्ची को। A wave uprooted the tree. इतने में क्या होता है कि एक वेव आती है जिसकी वजह से ये जो पेड़ था जिसके, जिस पे इसकी आंट और इसकी मदर थी वो भी उखड़ जाता है, ठीक है ना, मतलब पेड़ जो है जड़ों से ही ऊपर आ जाता है एंड जिसकी वजह से पेड़ गिर जाता है। And they too were washed away, और इसकी वजह से इन दो की भी जो है मौत हो जाती है, ठीक है ना। पहले बाप बेटा गए एंड उसके बाद मदर आंट की जो है पेड़ पे थे, इनकी मौत होगी। Almas saw a log of wood floating. Almas ने देखा कि एक जो लकड़ी थी, लाग होता है लकड़ी, एक जो लकड़ी का पीस जो था वो फ्लोट कर रहा था, तो she climbed on to it, वो इस पे चढ़ गई, ये जो लकड़ी का टुकड़ा था, ठीक है ना, इस पे चढ़ गई। Then she fainted, उसके बाद ये फेंट होगी। फेंट का मतलब होता है जब आदमी को अपना जो है चक्कर आता है, अपना होश वोश नहीं होता, ठीक है ना। When she woke up, जब वो जागती है, she was in a hospital in Kamorta. जब वो जागती है तो वो एक हॉस्पिटल में थी, कहाँ पे थी, कमोर्ता के अंदर। From there she, she was brought to Port Blair, और यहाँ से उसको फिर वापस लाया गया कहाँ पे, पोर्ट ब्लेयर में। The little girl does not want to talk, जो छोटी बच्ची थी वो किसी से बात नहीं करना चाहती थी about the incident with anyone. ये जो इंसिडेंट हुआ था, ये जो सुनामी वाला इंसिडेंट हुआ था, इसके बारे में किसी से बात नहीं करना चाहती थी। She is still traumatized. ये वाली जो बच्ची थी ये अब भी जो है ट्रॉमाटाइज में थी, ट्रॉमा में थी, इस उस जो थी इसका वो जो इंसिडेंट हुआ था इतना भयानक उसे बाहर अभी नहीं आई थी। That's okay. Name the union territory where did all this happen. उस यूनियन टेरिटरी का आप जो है नाम बताइए जहाँ पे ये सब हुआ। Uh, देखिए इसने तो ऊपर लिखा नहीं है कि यूनियन टेरिटरी कौन सी थी। एनीवे uh, मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि पैराग्राफ के अंदर नहीं लिखा हुआ। तो ये तो जीके बेस्ड हो गया, ठीक है ना। Name the union territory where did all this happen, तो किस यूनियन टेरिटरी के अंदर ये वाला जो है आ, हुआ आपका, क्या हुआ, आ, ये जो मामला हुआ, सुनामी हुई, ये डेथ हुई, ये इंसिडेंट हुआ, कहाँ पे हुआ? ये हुआ अंडमान एंड निको निकोबार में। पोर्ट ब्लेयर नैनकावरीज, नैनकावरीज जो है ये निकोबार आइलैंड का हिस्सा है, ठीक है ना। तो निकोबार किसके अंदर आता है? अंडमान निकोबार एक हमारी यूनियन टेरिटरी है बे ऑफ बंगाल के अंदर, उसकी लोकेशन मैंने आपको बता दी एंड वहाँ पे ये जो पूरा है मामला हुआ था, ठीक है। तो इसी चीज़ को जो है हम लिखेंगे, कैसे लिखेंगे, एंड यहाँ पे मैंने लिख दिया है it all happened in the union territory of Andaman and Nicobar. Andaman Nicobar इसमें ज़रूरी है, इसको मैंने इसलिए बड़े में लिखा है, ठीक है ना। अगर इसके ऊपर ऊपर वाला भी कुछ नहीं लिखेंगे, ये वाला आप अंडमान एंड निकोबार लिख देंगे, you are good to go, आपको मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है ना। इसलिए मैंने इसको कैपिटल में लिखा है। Who was saved in the end, जो है लास्ट पे कौन जो है बचा, लास्ट पे जो आप देखेंगे, लास्ट पे जो एक बची थी इस जहाँ पे जो है वही बची, ठीक है ना, वो बच गई थी, ठीक है। वो एक लॉग पे चढ़ गई थी एंड फाइनली उसको जो है हॉस्पिटल के, कमोरता की हॉस्पिटल के अंदर उसने खुद को पाया। तो अलमास जो थी, ये बच्ची थी, ठीक है ना, ये फाइनली जो है ये बच गई थी, was saved in the end, ठीक। अलमास ज़रूरी है, इसके बाद ये वाला नहीं भी लिखेंगे स्टिल आपको एक मार्क्स मिलेगा। चलिए उसके बाद है which religious festival is mentioned in the given passage, किस रिलीजियस फेस्टिवल की यहाँ पे बात हो रही है। इसकी फैमिली जो है सेलिब्रेट करने गई थी क्रिसमस, तो क्रिसमस रिलीजियस की यहाँ पे सॉरी क्रिस्ट क्रिसमस की जो है यहाँ पे बात हो रही है। ये मैंने लिखा है कैपिटल के अंदर Christmas religious festival mentioned in the given passage, given passage के अंदर जो है क्रिसमस की बात हो रही है। चलिए नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन नंबर हो गया हमारा question number fourth. A wave uprooted the tree and they too were washed away. एक जो वेव आती है उसने जो है पेड़ को उखाड़ दिया एंड जो इस पे आंट और मदर थी वो भी जो है समुद्र में चली गई, ठीक है। What is the opposite of the underline word, opposite पूछ रहा है, हमने इसको हाईलाइट कर दिया। अंडरलाइंड वर्ड कौन सा है? अपरूटेड। अपरूटेड का अपोजिट कौन सा होगा? प्लांट, ठीक है ना। अपरूट होना मतलब अपरूट होना जड़ों से उखाड़ देना एंड प्लांट होना मतलब लगाना, ठीक है। चलिए दिन आपका है the little girl does not want to talk about the incident with anyone because, जो छोटी बच्ची थी वो किसी से बात नहीं करना चाहती थी इस इंसिडेंट के बारे में, बिकॉज क्यों? क्योंकि वो हॉस्पिटल के अंदर थी, नहीं वो हॉस्पिटल से अब पोर्ट ब्लेयर में आ चुकी है, हमने ऊपर देखा। She is in deep shock, वो एक डीप शॉक के अंदर थी, just this is the right, वो एक डीप शॉक के अंदर थी। She has lost her memory, नहीं उसने अपनी मेमोरी लॉस नहीं की है, बस जस्ट वो ट्रॉमा के अंदर है। She is happy to to be alive, वो खुश है कि वो जो है ज़िंदा है, नहीं ऐसा भी नहीं है, वो जो बच्ची है वो ट्रॉमाटाइज्ड है, ठीक है ना। पोर्ट ब्लेयर में आ रही है, किसी से बात नहीं कर रही क्योंकि वो ट्रॉमाटाइज्ड है इस इंसिडेंट्स को लेकर, ठीक है ना। आ, तो दैट्स द आंसर. चलिए तो इसका था beak, she is in deep shock, तो यहाँ पे एक मैंने लिखा, हम इस तरह से एग्जाम के अंदर लिखते हैं plant and bee, she is in deep shock, ठीक है। चलिए हो गया हमारा दो पैराग्राफ एंड आते हैं हम नेक्स्ट पे। Yes, here we have read the following.
Read the following picture and complete the para complete the paraphrase by filling up the blanks with the appropriate words. ये ऊपर जो है आपको एक पिक्चर दी गई है एंड then इसी पिक्चर पे बेस्ड जो है हमने इसको ऑब्जर्व करके नीचे जो है हमसे क्वेश्चंस पूछ रहा है, हमने उसको फिल करना है। यहाँ पे क्या हो रहा है, एक बच्चा है एंड एक बेयर है जो आपस में डांस कर रहे हैं। तो चलिए आते हैं हम नीचे। A picture presents, the picture presents a dash dash beautiful scene of nature. यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं, डिलाइटफुल लिख सकते हैं, चार्मिंग लिख सकते हैं। The picture presents a beautiful charming, या इसके अलावा भी कोई और वर्ड अगर आपके पास हो आप लिख सकते हैं, ठीक है ना। जो मैंने लिखा है ये सैक्रोसैंक्ट नहीं है, ठीक है ना, बट मोस्ट आइडियल आपको लिखना हो तो मोस्ट आइडियल ये है। इसके अलावा अगर आप वो कुछ और लिख के आ गए हैं don't worry, ठीक है ना, आपको तब भी मार्क्स मिलेंगे, बट प्रोवाइडेड ये कि आप इस पूरे का जो पैरा, पूरा पैराग्राफ होता है इसका मीनिंग निकलनी चाहिए और जो सेंटेंस आप बना रहे हैं उसके अंदर कुछ मीनिंग निकलनी चाहिए जो आपने वर्ड फिल किया है, ठीक है। The scene is of some dash dash forest, जो सीन है वो आपका किसी फॉरेस्ट का है, ठीक है ना। ये जो बच्चा और ये डिब्बेर है ये कहीं पे डांस कर रहे हैं तो किसी फॉरेस्ट का जो है सीन है। इसके अलावा जो है the scene is of some joyous moment, scene जो है किसी जॉयस मोमेंट का है, ये भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। फॉरेस्ट की जगह पे जॉयस मोमेंट लिख सकते हैं। या इसके अलावा the scene is of some, some what, some dancing moment, ठीक है, M O M E N T, किसी डांसिंग मोमेंट का जो है लिख सकते हैं, ठीक है। कुछ भी आ सकता है, not necessary यही हो। There is a bear, यहाँ पे एक बेयर है, ये वाला जो बेयर है, डांसिंग विद ए बॉय, जो डांस कर रहा है एक बॉय के साथ। यहाँ पे बॉय लिखोगे, बेयर लिखोगे, not a big issue. यहाँ पे बॉय लिखो, यहाँ पे बेयर लिखो, यहाँ पे बेयर लिखो, वहाँ पे बॉय लिखो। यहाँ पे एक बेयर है, एक बॉय है जो आपस में डांस कर रहे हैं। The bear seems very friendly, जो बेयर है वो काफ़ी फ्रेंडली दिख रहा है हमें, किसके साथ, बच्चे के साथ, विद the boy, हमें बच्चे के साथ काफ़ी फ्रेंडली दिख रहा है। या इसकी जगह पे हम हैप्पी दिख रहे हैं, लिख सकते हैं कि हैप्पी दिख रहा है बच्चे के साथ। बोथ आर वेरी हैप्पी, दोनों जो हैं बहुत जो है हैप्पी है, हैप्पी हैं, खुश हैं। द पिक्चर शोज फ्रेंडशिप, जो पिक्चर है एक फ्रेंडशिप शो कर रही है between the boy and the animal. जो पिक्चर है ये फ्रेंडशिप बता दिखाती है हमें कि इस बच्चे और इस बेयर, इस एनिमल के बीच में जो है कैसा रिलेशन है, ठीक है ना। आ, तो मतलब ये जो मैंने लिखी है इसके अलावा कुछ और भी हो सकती है, प्रोवाइडेड जे के मीनिंग पूरा आना चाहिए। जिस तरह the picture shows bond between the boy and the animal, इस तरह से आ सकती है। एनीवे आते हैं नीचे, write the skills and writing skills, section B आपका है। Observe the following picture and write your observations in a paragraph. आज जो नीचे दी गई एक पिक्चर है आप इसको ऑब्जर्व करिए एंड then इस पे बेस्ड जो है नीचे पैराग्राफ आप उसको आंसर कीजिए। चलिए पैराग्राफ के अंदर हम क्या देख रहे हैं, पैराग्राफ के अंदर हम देख रहे हैं कि कोई हिली एरिया है, ये जो इस तरह से पहाड़ है, कोई पहाड़ी एरिया है जहाँ पे जो गाड़ियाँ हैं रोड पे या तो ये चल रही है या रुकी हुई है, बाकी रोड पे जो है बर्फ़ है। हाँ बर्फ़ अगर आप देखें तो तीन चार इंच आपको बर्फ़ दिख रही है, ज़्यादा कोई है नहीं। ऐसा लग रहा है कि बर्फ़ रिसेंटली आई है। रिसेंटली का पता चलता है जहाँ पे ये जो पेड़ है आगे, इन पे बर्फ़ है। जहाँ पे आपको पेड़ दिख रहे हैं, जहाँ पे आपको पेड़ दिख रहे हैं। बाकी देखें तो इधर मकान नहीं, कुछ नहीं, कोई वीरान सी जगह है। ठीक है ना। चलिए तो ये मतलब डिपेक्ट डिपेक्ट करता है कि हिली एरियाज में जब बर्फ़ पड़, पड़ती है तो कैसी सिचुएशन होती है या वेदर कंडीशंस हिली एरियाज़ की कैसे हो सकती हैं। तो ये चीज़ें हम इससे ऑब्जर्व कर रहे हैं। यही चीज़ें जो है हमें अपने पैराग्राफ के अंदर जो है लिखनी होती है। आते हैं हम नीचे, ये है आपका question number four. In the picture, ये जो दी गई पिक्चर है इसके अंदर we observe a road covered with lot of snow. हम एक रोड को देख रहे हैं जिसके ऊपर जो है बहुत सी स्नो है इन ए हिली एरिया, किसी हिली एरिया के अंदर, ठीक है ना, पहाड़ी एरिया कोई। Further it is observed, further हम ऑब्जर्व कर रहे हैं सम व्हीकल्स, कुछ गाड़ियां हैं, are either stuck or moving on the road, या तो रुकी हुई हैं या तो चल रही हैं रोड पे। The snow seems to have accumulated to a depth of around तीन चार इंचेस, जो स्नो है हमें दिख रही है कि तीन से चार इंच जो स्नो है जमा हुई है। And it appears that the snowfall may have been recent, और ऐसा लग रहा है कि ये जो स्नोफॉल है ये रिसेंट है, ठीक है ना, मतलब इतनी पुरानी नहीं है, रिसेंटली हुई है। The snow makes the place look beautiful and peaceful, ये जो स्नो की वजह से है, इसकी वजह से जो जगह है काफ़ी खूबसूरत और काफ़ी पीसफुल जो है लग रही है। इन नटशेल, अगर इन समरी में हम देखें, the picture shows a winter landscape with some vehicles travelling through the snowy terrain carefully. तो इन नटशेल अगर हम देखें तो एक पिक्चर है जो हमें एक विंटर का लैंडस्केप दिखा रहा है जिसके अंदर जो गाड़ियां हैं वो काफ़ी केयरफुल तरीके से जो है आगे बढ़ रही है, प्रोसीड कर रही है, ठीक है ना। आ, तो इसको जो है आप जो है अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हो, किस तरह से भी लिख सकते हो। यहाँ पे जो है मैंने आपके लिए एक और जो है पैराग्राफ लिख रखा है, डिफिकल्ट टाइप का है, इसको पढ़ेंगे आप, ठीक है ना। सो सेम वही कंसेप्ट है, बट इसके अंदर जो लैंग्वेज है आपका वो काफ़ी डिफिकल्ट लिखा हुआ है, ठीक है ना। ये वाला जो है आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट मैंने आपको दिया है कि ऐसे भी हो सकता है, but try to write this, ऐसा वाला आप लिखें क्योंकि ये वाली जो है आपकी कैपेसिटी होती है लिखने की, ठीक है ना। मार्क्स आपके नहीं कटते, ठीक है, जितना आप अपनी लैंग्वेज में बनाने के लिखते हैं आपको एग्जामिनर इनकरेज करता है, ज़्यादा मार्क्स देता है अपना लिखने के लिए। चलिए नेक्स्ट हम आते हैं, या तो आप ऊपर वाला कर सकते थे, ये वाली पिक्चर कर सकते थे, पिक्चर नहीं, सॉरी ये वाली जो है आप पिक्चर करेंगे, अगर ये वाली पिक्चर आप नहीं कर सकते, पैराग्राफ आप इस पर नहीं ऑब्जर्व करके लिख सकते, देन आप जो है आर करके नीचे जो आपको माइंड मैप दिया गया है ये वाला दूसरा, इस पर आप जो है पैराग्राफ लिखिए। नेचर पे पैराग्राफ लिखवाना चाहता है, हिंट इसने दे दिया है फ्रेश एयर का, पोल्यूशन फ्री का, प्योर वाटर का, फॉरेस्ट का, हाइजीन का, ग्रीनरी का, हेल्दी लाइफ का एंड प्योर फूड का। यही वाले जो हमारे हिंट्स होते हैं हम अपने पैराग्राफ के अंदर यूज़ करते हैं, ठीक है ना। इस तरह से हमारा जो पैराग्राफ है बहुत ईजी हो जाता है। Nature is टाइटल मैंने दे दिया है, ऊपर मुझे टाइटल नहीं मांग रहा था, मैंने नहीं लिखा, जहाँ पे जो है टाइटल ऑलरेडी है तो मैंने लिख दिया, ठीक है। Nature is nature is important for our health and wellbeing, nature जो है इंपॉर्टेंट है हमारी हेल्थ और वेलबींग के लिए, ठीक है ना, हेल्थ एंड वेलबींग के लिए। It provides us with pure food, देखो प्योर फूड ऊपर उसने कहा रखा है तो मैंने इधर लिख दिया, and pure water, pure water ऊपर भी इसने जो है इधर लिख रखा था, मैंने जो है जहाँ पे लिख दिया है to keep our bodies healthy. ये जो है हमें pure food and pure water provide करता है, जिसकी हमारी जो बॉडी है वो हेल्दी रहती है। वी नीड फ्रेश एयर, हमें फ्रेश एयर की ज़रूरत होती है, ये भी ऊपर था मैंने लिख दिया। To breathe and a pollution free environment to stay healthy, और पोल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट जो है हमें नेचर प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से हम हेल्दी रहते हैं। फॉरेस्ट्स ऊपर था माइंड मैप के अंदर हमने लिखा, forest are important for animals and environment, हमारे जो फॉरेस्ट हैं वो एनिमल्स और एनवायरनमेंट के अंदर लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। They also help to clean the air we breathe, ये जो है क्लीन करते हैं एयर को, जो सांस हम लेते हैं उसको जो है क्लीन करते हैं। We need to keep our selves clean and practice good hygiene, हमें अपने आप को जो है हाइजीन ये वाला है, देखो लिख दिया मैंने, किस तरह एडजस्ट किया मैंने सेंटेंस के अंदर। We have to keep our selves clean and practice good hygiene, हमें खुद को जो साफ रखना चाहिए और जो है अच्छी तरह से जो है सफाई सुथराई हमें रखनी चाहिए ताकि जो डिजीज़ हैं उनसे हम खुद को बचा पाएँ। Greenery, greenery greenery is important for our mental health, greenery जो है हमारी मेंटल हेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट है and helps us to feel calm and peaceful, और हमें जो है काम और पीसफुल रहने में मदद करती है। In short nature is very important for us and we should take care of it. Short में हम बात करें तो नेचर हमारे लिए बहुत ज़रूरी है एंड हमें इसका ख्याल रखना चाहिए so that we can stay healthy and happy, ताकि हम हेल्दी और हैप्पी रहें। I am sure ये वाले जो थे fresh air, food, just healthy lifestyle, ये पूरे के पूरे वर्ड्स मैंने यूज़ किए। अब एग्जामिनर जब देखेगा, इवन कि मुझे इनको हाईलाइट भी करना चाहिए, जो मैंने इसके अंदर यूज़ किए इसको मुझे अंडरलाइन करना चाहिए या कैपिटल वर्ड्स के अंदर लिखना चाहिए मुझे, ठीक है ना, पूरे को, ताकि उसको पता चले इस जो वर्ड्स मैंने ऊपर दिए हैं इसने बिल्कुल एडजस्ट कर पाया, तो जस्ट तब मुझे देगा पूरे मार्क्स देने चाहिए उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये वाला है आपका, या तो लेटर लिखनी है या तो नीचे ईमेल लिखना है। चलिए ऊपर लेटर की बात करते हैं। You are student of government middle school Srinagar, आप गवर्नमेंट मिडिल स्कूल श्रीनगर के आप स्टूडेंट हैं। Your school does not have an ICT laboratory, आपके स्कूल के अंदर आईसीटी लेबोरेटरी जो है नहीं है। You you and all your classmates, आप और आपके classmates are very desirous to learn computers, आप और आपके क्लासमेट्स जो है चाहते हैं कि वो कंप्यूटर को सीखें, सो that ताकि you people can choose use the same in your studies, ताकि आप जो है सीखा गया कंप्यूटर जो है अपनी स्टडी के अंदर इस्तेमाल कर सके। Write a letter to the head of institution, आप हेड ऑफ इंस्टीट्यूशन को एक लेटर लिखिए जो आपके स्कूल का हेड है और उसको रिक्वेस्ट करिए to establish the said laboratory in your school, आपके स्कूल के अंदर जो ये जो लेबोरेटरी है इसको एस्टेब्लिश किया जाए, ICT laboratory.
You can also highlight the benefits of ICT laboratory, आप जो है हाईलाइट कर सकते हैं बेनिफिट्स भी आईसीटी लेबोरेटरी के। To the students to support your demand, आप अपने जो है स्टूडेंट्स को क्या फ़ायदे होंगे आ, वो भी जो है आप अपनी एप्लीकेशन के अंदर लिख सकते हैं ताकि जो है आपकी डिमांड के की ज़्यादा अहमियत बने। ओके, सो हमें एप्लीकेशन लिखनी है, हम आगे एंड here we are. हमें गवर्नमेंट मिडिल स्कूल के जो है हेड ऑफ इंस्टीट्यूशन को लिखनी है, तो वहाँ पे कौन होता है, जनरली हेड मास्टर होता है। Head master government middle school, head master करके मैंने कामा किया, कामा किया, श्रीनगर किया। ऊपर मैंने जो है यहाँ पे जिस तरह हम जनरली जब हम लेटर लिखते हैं यहाँ पे अपना एड्रेस लिखते हैं, for example me this address कहाँ से जा रही है, फिर उसके नीचे हम इधर डेट लिखते हैं, फिर उसके नीचे जो है किसको लेटर हम भेज रहे हैं उसका लिखते हैं। बट ये लेटर हम खुद छोड़ रहे हैं अपने सर को, वहीं एक स्कूल में पढ़ते हैं तो ऊपर हमें लिखने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट हम इधर आके लिखना शुरू कर फुल स्टॉप कर दिया। सब्जेक्ट एप्लीकेशन, हम किस application for establishment of ICT laboratory in our school, हम ये जो है आईसीटी लेबोरेटरी जो है एस्टेब्लिश करने के लिए एप्लीकेशन दरख्वास्त दी जा रही है सर। कामा कर दिया हमने। Respectfully I beg to state that our, हम जो है आपसे जो बताना चाहते हैं कि हमारे स्कूल के अंदर देखिए यहाँ पे you are school यहाँ पे था, मैंने कर दिया इसको अवर स्कूल, ठीक है ना। बाकी मैंने ये वाली जो लाइन है सेम उठा के जहाँ तक की जो है पूरी इसके अंदर लिख दी है, देखें आप, ठीक है। चलिए I beg to state our school does not have an ICT laboratory, हमारे स्कूल के अंदर जो है आईसीटी लेबोरेटरी नहीं है। You and all your classmates, ये वाला जो था इसको मैंने किस में चेंज किया, I along with my classmates are very desirous to learn, बाकी ये सेम है ना, are very desirous to learn computers so that we can, so that इसने क्या लिखा था, you can, you people can, हमने क्या लिखा, we can use the same in our studies, in our studies तक, ठीक है। तो ये आपके जो है एप्लीकेशन का क्रक्स था, ये आपने बॉडी के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट था, ये आपने लिख दिया, मतलब हंड्रेड परसेंट आपने ठीक कर दिया, ठीक है। उसके बाद क्या है आपका, देयरफॉर you are requested, यहाँ से नीचे वाला ये वाली जो लाइन है रिटी रिटाई होती है सब जगह पे, आपकी रिस्पेक्टेड ऑफिस जो है रिक्वेस्ट की जाती है कि सैड लेबॉर्ट्री जो है आपके स्कूल के अंदर एस्टेब्लिश की जाए। तो ये वाला आप लिखेंगे and then thank you for your consideration, yours faithfully comma करेंगे, एक्स वाई जी लिखेंगे, CLASS 8TH लिखेंगे, रोल नंबर दिस लिखेंगे, क्योंकि एग्जाम हॉल के अंदर हैं, हम अपना कोई इंप्रेशन छोड़ना नहीं चाहते एग्जामिनर को। तो डेट हमने ऊपर नहीं लिखी, यहाँ पे लिख देते इस तरह से, मतलब कि ये वाली लाइनें मैंने उधर से ही लिखी, ये वाली लाइनें मैंने उधर से ही लिखी, जब मुझे पहले से ही आती थी जो हम कॉमन एप्लीकेशन के अंदर यूज़ करते हैं। बात यह है कि उसने बोला था आईसीटी लेबॉरेटरी के आप बेनिफिट्स लिख सकते हो, वो मैंने लिखे हैं जहाँ पे, ये आपके डिफरेंट भी हो सकते हैं या लिखना कंपलसरी है भी नहीं, क्योंकि उसने बोला कि आप इसको लिख सकते हो, ठीक है ना। हम नहीं लिखना चाहें तो not big issue, but anyway हमें लिखना चाहिए, ठीक है। एन आई सी टी क्योंकि दूसरे बच्चे लिखेंगे, हमने नहीं लिखे होंगे तो शायद उसको लगे कि इसको नहीं आता। N I C T laboratory will provide us with access to modern technology and equipment. एक आई सी टी जो लेबॉरेटरी है हमें एक्सेस प्रोवाइड करेगी मॉडर्न टेक्नोलॉजी और जो इक्विपमेंट हैं लेटेस्ट उनको। अब which will, which will greatly benefit our education, जो जो है हमारी एजुकेशन को ग्रेट बहुत ज़्यादा जो है बेनिफिट करेंगे। We will be able to learn how to use computers, हम सीख पाएंगे कि कंप्यूटर को कैसे यूज़ किया जाता है। And the internet for research, और हम इंटरनेट का इस्तेमाल कर पाएंगे किसके लिए, रिसर्च के लिए, कम्युनिकेशन के लिए, एंड अदर एकेडमिक पर्पज़, और बाकी जो है एकेडमी दरसी जो पर्पज़ हैं, निज़ाम है, उनके लिए जो हम यूज़ कर पाएंगे। We will also be able to develop our technical skills which are essential in today's digital world, और हम जो है अपने टेक्निकल स्किल्स डेवलप कर पाएंगे जो आज के ज़माने में जो है जिनकी है काफ़ी ज़रूरत है। तो इस तरह से हमने जो है एप्लीकेशन अपनी कर दी। एंड then application के बाद अगर हम देखें, एप्लीकेशन अगर आप नहीं लिख पाते थे तो आपने आर करना था, ये वाला ईमेल लिखना था। ईमेल क्या है, your school is, your class is going for an educational trip, आपकी क्लास एक एजुकेशनल ट्रिप के लिए जा रही है। Your class teacher tells do, आपका जो क्लास टीचर है आपको बताता है। To seek the permission of your parent guardian, आप अपने जो है पेरेंट की या गार्जियन की परमिशन जो है ले लीजिए। Who is out of home, जो इस वक्त घर में नहीं है, ऑन uh, जो इस वक्त कहाँ है, बाहर है, किसी बिजनेस ट्रिप पे गया है। And is expected to return after the trip date, और ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जब वो वापस आएंगे तो जो आपका ट्रिप की डेट है वो ख़त्म हो, मतलब तब आपका ट्रिप हो चुका होगा, जो आपका एजुकेशनल ट्रिप होने वाला है, जब आपके गार्जियंस या पेरेंट्स आएंगे उससे पहले ही हो जाएगा। अब आपके पास कोई ऑप्शन नहीं बचता है एंड आपको राइटर मजबूर कर रहा है एक ईमेल लिखने के लिए। Now you have decided to communicate him her via electronic media, अब आपने ये डिसाइड कर लिया है, अब इसने तो खुद ही डिसाइड किया एग्जामिनर ने, हमने कहाँ डिसाइड किया। Now you have decided, अब आपने डिसाइड कर लिया है कि आप कम्युनिकेट करिए किन को, अपने पेरेंट्स को या गार्जियंस को, किससे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से। लेकिन अब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में बहुत सी चीज़ें आती हैं, हमारा व्हाट्सएप, फेसबुक कुछ भी आता है, बट नहीं, हमें रोक रहा है यहाँ पे राइटर आगे लिख के राइट एन ईमेल, हमें स्पेसिफिकली बोल रहा है कि आप एक अब ईमेल लिखिए इसको, to him her asking for the grant of permission for the said educational event, educational trip. आप अपने गार्जियन को या पेरेंट को जो है एक ईमेल लिखिए एंड उससे परमिशन लीजिए कि ये जो एजुकेशनल ट्रिप होने जा रहा है आपको भी इसके अंदर अलाउ किया जाए। चलिए हम आते हैं नीचे एंड जहाँ पे जो है इसको हम लिखेंगे, जहाँ पे हमने लिख रखा है ये वाला जो है आपका ये वाला क्वेश्चन है। एंड then email का हमारे पास फॉर्मेट बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है ना। हमने डेट लिख दिया है, डेट आज का है, फ्रॉम लिख दिया मैंने कहाँ से जा रहा है, A B C at Gmail dot com, ये तो अभी ओपन हो रहा था, ठीक है, टू दिस इसको जा रहा है। सब्जेक्ट क्या है, परमिशन फॉर एजुकेशनल ट्रिप के लिए हमें परमिशन चाहिए, डियर मोम। तो मैं अपनी मोम को लिख रहा हूँ, she is my guardian and ठीक है, वही बाहर है। I am writing to ask for your permission for an educational trip, मैं लिख रहा हूँ इसलिए uh, आपकी इजाज़त के लिए uh, कि हमारा एक एजुकेशनल ट्रिप होने जा रहा है। That our school has organise, हमारे स्कूल ने ऑर्गेनाइज किया है एक एजुकेशनल ट्रिप, उसकी इजाज़त के लिए मैं ये ईमेल आपको लिख रहा हूँ।
Your child will be going on the trip, तुम्हारा बच्चा जो है ये कहाँ जा रहा है, ट्रिप के लिए जा रहा है। But as you are out of the town, लेकिन जैसा कि आप टाउन के बाहर हैं, किस लिए बाहर हैं, ठीक है ना, आप ईमेल लिख रहे हैं तो उसको पता है बिजनेस के लिए ही बाहर होंगे। So I am sending you an email to ask for your permission, इसलिए मैं एक जो है ईमेल भेज रहा हूँ आपकी परमिशन के लिए। The trip is on schedule, the trip is on, the trip is scheduled, लिख दिया, the trip is scheduled, is scheduled on tomorrow. Tomorrow क्या मैंने लिखा था क्वेश्चन में, टुमारो है। Your classes for educational test six then this is expected to return the trip date. Okay, the trip is scheduled, the trip is scheduled the trip is scheduled within days, within days आप लिखते हैं, ठीक है ना। The trip, the trip is scheduled within days and we will visit educational and historical places, और हम जो है विजिट करेंगे एजुकेशनल एंड हिस्टोरिकल प्लेसेस पे। Our teachers will go with us, हमारा जो टीचर है हमारे साथ जाने वाले हैं, and we will be safe, और हम है जो वहाँ पे सेफ रहेंगे क्योंकि हमारे जो टीचर्स हैं वो साथ में हमारे जाने वाले हैं। The trip will help your child learn new things, ये जो ट्रिप है तुम्हारे बच्चे को हेल्प करेगा ताकि हम नीचे ची-, नई चीज़ें सीख पाएँ, एंड बी फन, ठीक है ना, और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा। Please let me know if I can go, मेहरबानी करके मुझे बताइए कि क्या मैं जा सकता हूँ। Thank you regards and loving son का नाम इधर आएगा A B C, okay, regards करके नीचे कामा करके, ठीक है ना। आते हैं नीचे आपका नेक्स्ट है, the next Sunday your family is organising lunch. अच्छा ठीक है, ये है आपका व्हाट्सएप मैसेज, आपको व्हाट्सएप मैसेज ये है क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो व्हाट्सएप मैसेज है ये हम यहाँ पे लिख रहे हैं। नेक्स्ट संडे है आपका जो फैमिली है उसने ऑर्गेनाइज़ किया था एक लंच, ठीक है ना, एक लंच ऑर्गेनाइज़ किया था जिसके अंदर बहुत से अपने आपके नए रिश्तेदारों और दोस्तों के लिए एक लंच ऑर्गेनाइज़ किया था। The weatherman had predicted bad weather for some days, जो वेदरमैन था, वेदरमैन जो है मौसम वालों ने जो है जानकारी दी है कि मौसम जो है कुछ दिनों के लिए ख़राब रहने वाला है। So the family decides to postpone the lunch program, इसलिए जो है फैमिली आप डिसाइड करती है कि ये जो हम शेड्यूल कर रहे हैं नेक्स्ट संडे के लिए लंच प्रोग्राम, हम इसको कैंसिल कर देंगे तब तक के लिए जब तक कि जो वेदर है ठीक नहीं हो जाता, मौसम ठीक नहीं हो जाता, तब तक जो है कैंसिल हो रहा है हमारा प्रोग्राम। You are lunching.
You are you are running a WhatsApp group, आपका जो है एक व्हाट्सएप ग्रुप चल रहा है in which all the relatives and family friends are participants, जिसके अंदर सभी जो रिलेटिव्स हैं या फैमिली फ्रेंड्स जो हैं वो सब के सब जो है पार्टिसिपेंट्स हैं। तो your family asked you to post a message, इसलिए आपकी जो फैमिली है आपको बता दी है कि आप एक मैसेज पोस्ट कीजिए इन your WhatsApp group, अपने व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर about the postponement of the lunch program till the next date, ठीक है ना। आप जो है एक मैसेज लिखिए व्हाट्सएप के अंदर, एक ग्रुप के अंदर एक पोस्ट डालिए कि आपका जो लंच प्रोग्राम आपने नेक्स्ट संडे के संडे को रखा हुआ था आपकी फैमिली ने, वो अब पोस्टपोन्ड होने जा रहा है, वो पोस्टपोन्ड हो गया है क्योंकि वेदर जो है अब वो ख़राब बताया जा रहा है, इसलिए जो है जब तक वेदर ठीक नहीं हो जाता तब तक जो है लंच हम रीशेड्यूल करेंगे उसके बाद। तो चलिए आप ग्रुप के अंदर मैसेज डालेंगे तो इमेजिन करिए आप ही इस सिचुएशन में होते तो कैसे मैसेज डालते। देखिए जब ग्रुप होती है व्हाट्सएप को, जहाँ पे हम लिखते हैं टुडे, जहाँ पे आता है ना टुडे करके व्हाट्सएप में, एंड जहाँ पे किस टाइम पे आप डाल रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप डाल रहे हैं सात बजकर तीस और शाम के तीन, ठीक है ना। फॉर एग्जांपल आप जो है इस तरह से डाल रहे हैं। टाइम भी होता है, जब आपने व्हाट्सएप ग्रुप में देखा होगा जहाँ पे टाइम होगा, जहाँ पे ऊपर डेट या आता है आपका कब आप मैसेज कर रहे हैं, ठीक है। डियर आल, सबको डियर आल करके फिर comma, I hope you are are doing well, मुझे उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। Our family has planned a lunch program, lunch for program for next Sunday. हमारी फैमिली ने डिसाइड किया था कि एक जो लंच प्रोग्राम है नेक्स्ट संडे को होगा, but the weather is going to be bad for few days, लेकिन जो वेदर है वो जो है ख़राब रहने वाला है कुछ दिनों के लिए। So we have decided to postpone the program, इसलिए हमने डिसाइड किया है कि ये जो प्रोग्राम है इसको पोस्टपोन किया जाएगा, पोस्टपोन किया जाए until the weather gets better, जब तक कि वेदर जो है ठीक नहीं हो जाता। सॉरी, फुल स्टॉप करके सॉरी करके इसके लिए हम माजरत ख्वाह हैं। Will let you know the new date as soon as possible. A S A P का मतलब होता है कि जो न्यू डेट जो हम रखेंगे उसके बारे में हम जल्दी आपको कम्युनिकेट करेंगे। Thank for you, thank you for understanding, ठीक है ना, शुक्रिया आप जो है हमारी इस बात को समझते हैं। रिगार्ड्स करके कामा एंड then आप अपना नीचे नाम लिख सकते हैं, एक्स वाई जी लिख सकते हैं, नहीं भी लिखेंगे तो व्हाट्सएप में जहाँ पे जिसको मैसेज आएगी जहाँ पे आपका नंबर वैसे भी रिफ्लेक्ट हो जाता है। तो ये था हमारा व्हाट्सएप का मैसेज जिसको हमने कर दिया एंड ये वही है, ठीक है ना, इसको हमने कर दिया ऊपर। चलिए नीचे है आपका जो है ग्रामर सेक्शन से है, do as directed, supply the appropriate grammatical items in the blanks provided. जो नीचे आपको ब्लैंक्स दी गई हैं इसके अंदर जो है आप अप्रोप्रिएट ग्रामेटिकल आइटम्स जो है यहाँ पे आपको डालना है। टू फ्रेंड्स, दो दोस्त हैं, the duck and the kangaroo, एक डक है और कंगारू है। Were about to set out on a long pleasure trip, एक जो है एक लंबी जो है एक एडवेंचर पे जो है प्लेजर ट्रिप पे जो है दोनों जा आ, दोनों जा रहे थे। कौन? कंगारू एंड डक, सॉरी जो डक है एंड कंगारू है, दोनों जो है जा रहे थे कहाँ पे, एक लॉन्ग प्लेजर ट्रिप पे, ठीक है। The kangaroo though happy to carry the duck all the way, जो कंगारू था ये बहुत जो था हालाँकि खुश था कि वो जो डक है उसको अपनी जो पीठ है उस पर उठा के चलता रहे। Way on the tip of his tail, ठीक है ना। तो जो कंगारू था ये जो था हालाँकि हैप्पी था कि किसको डक को लेकर चले कहाँ पे, on the tip of his tail, dash dash the tip of his tail, अपनी जो उसकी जो जो दुम थी, दुम की जो टिप पे है उस पे जो है किसको, डक को उठा के चले, ठीक है ना, ऑन, तो ऑन जहाँ पे हमने भर दिया। Is weary of her wet feet, जो हालाँकि लेकिन वो तंग था किसकी वजह से, उसका जो भीगे हुए पैर थे, किसके भीगे हुए पैर रहते हैं डक के, डक ज़्यादा पानी में रहती है तो के भीगे हुए पैरों की वजह से जो कंगारू था वो तंग था, ठीक है ना। What dash dash the duck can do, duck जो थी क्या कर सकती थी, तो कर सकती के लिए, सकती के लिए हम लिखते हैं can, what can the duck do, ठीक है ना। ये वाला मॉडल हमने यहाँ पे भर दिया, ठीक है ना। ये वाला आपका टेंसेस है, वाज बी, ये वाज वेयर, ठीक है ना। तो ये आपका वेयर हमने लगाया टेंसेस, ये वाला हमने आपका प्रीपोजिशन लगाया जहाँ पे ऑन, ये वाला आपका कैन जो है मॉडल है। The duck can do to make the kangaroo, ये आपका अगेन जो है प्रीपोजिशन है, to do to make the kangaroo, जो कंगारू है डक क्या कर सकती है कि कंगारू को वो फील uh, जो है कंफर्टेबल फील करवा सके ओवर लैंड एंड सी, ठीक है ना, किस पे, ज़मीन पे एंड सी पे। Let's try to find out how they went about it, चलिए हम अब देखते हैं कि ये किस तरह इस चीज़ के बारे में जाते हैं, किस तरह इस चीज़ को जो है निपटते हैं, इस चीज़ को, इस चीज़ को किस तरह फॉलो अप करते हैं दोनों। वेंट हमने इसके अंदर फिल किया। चेंज दी नरेशन जो है आपका नेक्स्ट है, the teacher said to me, teacher ने मुझे बताया how you designed your science model, क्या आपने डिज़ाइन किया है आपका साइंस मॉडल, डायरेक्ट स्पीच है। अब फिर इसको दैट मीन्स हमें इसको इंडायरेक्ट बनाना है। द टीचर आस्क्ड मी, ये वाला है, ठीक है ना, हमने इसको आस्क्ड कर दिया। The teacher asked me, teacher ने मुझे बताया इफ़ आई हैड, ठीक है ना, आ, आ, तो इफ़ या हम वेदर, इफ़ की जगह पे वेदर भी लिख सकते थे, ठीक है ना। इफ़ आई हैड, तो यू था, यू को हमने जो है आई में कन्वर्ट कर दिया। इफ़ आई हैड, हैव था, इसको हमने जो है पास्ट दे दिया, हैड डिज़ाइंड, ठीक है, सेम रखा। यू आर था, इसको हमने चेंज किया my science model, if I had designed my science model, तो इस तरह से हमने इसका बना दिया indirect. Student replied that he was not at home yesterday, student ने रिप्लाई किया कि वो यस्टरडे कल जो है घर में नहीं था।
द स्टूडेंट सैड, स्टूडेंट ने बताया, I was not at home yesterday, मैं जो था मैं घर में आ, कल घर में नहीं था, ठीक है ना। तो ही को हमने देन आई बनाया and was was not not at home yesterday, ठीक है। तो इस तरह से हमने जो है इसको किया एंड इसका हमने डायरेक्ट स्पीच बनाई। देन है आपका सेक्शन सी। सेक्शन सी के अंदर आपका लिटरेचर होता है, जिसके अंदर जो है आपके बुक के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। आई एम श्योर ये वाला सेशन आपको जो है इंटरेस्टिंग लगा होगा। ये वाला जो नीचे आपका सेक्शन सी है, सेक्शन सी जो है एग्जामिनर आपके क्वेश्चन रिपीट करता रहता है, आप इनको जाकर गो थ्रू कर सकते हैं एंड आप इनको एक बार देख सकते हैं, क्योंकि नेक्स्ट टाइम आपसे एग्जामिनर जो है ये वाले क्वेश्चन पूछ सकता है। आपको जो एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो आप लाइक कर सकते हैं, हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर कहीं पे कोई इशू होगा आ, तो डायरेक्ट आप जो है हमें ईमेल डाल डाल सकते हैं या आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। We will be happy to hear you people. And इसके अलावा जो है अगर आप मुझसे बात करना चाहें तो आप जस्ट मुझे जो है ट्विटर, इंस्टा एंड फेसबुक पे जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। विल बी हैप्पी कोई भी आपका क्वेरी या क्वेश्चन होगा कि हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करें आपके क्वेश्चंस या क्वेरीज को सॉल्व करने की। इसी नोट के साथ जो है हम आज का सेशन जहाँ पे एंड करेंगे। आई एम श्योर आपको ये वाला सेशन इंटरेस्टिंग लगा होगा। विद दिस हम चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में काफ़ी खुशियाँ रहे एंड आप एंजॉय करते रहें। तो चलिए मिलते हैं फिर कभी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.